दोस्तो सोजाता की चालबादियां देखलो आज सोजाता पर ही बहुत भारी पड़ चुकी हैं दोस्तो हम सभी जानते हैं कि सोजाता ही नकली राधिका को लाई थी और नकली राधिका को अपने कंड्रोल में करना चाह रही थी लेकिन नकली राधिका तो बहुत बड़ी चाल दे दिया है जिस कारण अब जग्वू अस्पताल में भरती हो गया है और उसको लकवा लग गया है दोस्तों हम जानते हैं कि नकली रादिका आसली रादिका को अपने राष्चे से हराने के जक्तर में जग्वू को छत पर से धक्ता दे दी है और कितना बड़ा कांड करके किसमत्षी ऐसी है कि नकली राधिका का इल्जाम भी हमारी प्यारी राधिका पर ही लग गया है लेकिन इस बार हमारी असली राधिका ने सभी के सामने आकर पूरी कहानी सुनाई और बताया कि मैं असली राधिका थी वो तो नकली राधिका थी लेकिन किसी ने भी उसका विश ख़ास नहीं कर रहा है लेकिन सुजाता सभी जानती है क्योंकि जब जग्गू और नकली रादिका के बीच हाता फाई हो रही थी तो सुजाता वहीं पर खड़ी होकर देख रही थी लेकिन अब सुजाता ने नहीं चाल चली है कि वह नहीं चाहिती कि असली रादिका मेरी घर जेल चली जाएगी तो मेरी पूल भी नहीं खुल पाएगी कि मैं ही नकली रादिका को इस घर में लाई थी लेकिन दोस्तों अब अपकमिंग ट्रेक बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है क्योंकि जगबू तो अब मेडिकल होस्पिटल में भरती हो गए है और वो अभी बेखोशे की हालत में है और पूरा दोस्त हमारी रादिका के सर पर लगाया गया है अब हमारी रादिका कैसे बचेगी वा तो देखना ही बहुत अच्छा होगा लेकिन हमें पूरा विस्वास है कि जब भी हमारी रादिका मुशिवत में आती है तो कली भावी जरूर साथ देगी क्योंकि जब अस्ती रादिका और नकली रादिका उस रूम के अंदर लडाई कर रहे थे तब कली भावी ने रूम के बाहर से आबास सुनी थी तो हम upcoming happy show में देखेंगे कि करी भावी रादिका के रूम में जाएगी और बताएगी कि रादिका मुझे पूरा विस्वास है कि यहाँ पर एक नकली रादिका थी क्योंकि मुझे बहुत पहले से सक्ष हो रहा था कि जो रादिका पहले थी वहाँ ऐसी हरकते करती थी कि जैसे वहाँ रादिका ओना और उसस दिल सादी होना थी तो मैंने तुम दोनियों की लड़ायी की आबाद कमरे के बाहर से सुनी थी और मुझे पूरा विस्वास है कि त सब के बाद अब सोजाता के राच पर जो परदा डला है वह उठ जाएगा अब जो सोजाता को लग रहा है कि मेरा कुछ नहीं होगा अब बंदर हाउस से जरूर बाहर जाने वारी है वो भी हमेशा हमेशा के लिए यदि आप चाहते हैं हमारी प्यारी रादिका सुख्मा रहे और दिव्यम रादिका के जोड़ी बनी रहे तो आप प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमें आई लब रादिका जरूर लिख दीजिए